बच्चों, जब ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई तो कुछ ऐसे पिंडों का निर्माण हुआ जो स्वयं प्रकाशित थे, सेल्फ ल्यूमिनस, और इसे हम तारे कहते हैं, जिनकी खुद की रोशनी होती है। और कुछ ऐसे पिंडों का भी निर्माण हुआ जिनमें खुद की रोशनी नहीं होती है, ये तारों की रोशनी से ही चमकते हैं। और यदि हम अब अपने सोलर सिस्टम की बात करें तो हमारे पास एक ऐसा तारा है जिसे हम सूर्य के नाम से जानते हैं, जिसके चारों ओर ऐसे ही कुछ पिंड घूमते रहते हैं। और सूर्य और इन पिंडों के समूह को हम सोलर सिस्टम यानी कि सौर्य मंडल के नाम से जानते हैं। और ये जो पिंड जिनमें खुद की रोशनी नहीं है और ये सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं, इन्हें हम ग्रहों के नाम से जानते हैं। और सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले ऐसे ही नौ पिंड हैं, जिनके नाम हैं Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto. लेकिन 24 अगस्त 2006 को इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन की बैठक हुई और उन्होंने ग्रह की नई परिभाषा दी और उसके अनुसार प्लूटो को ग्रह की श्रेणी से हटा दिया गया है। इसका मतलब ये नहीं कि प्लूटो अब सूर्य के चारों ओर चक्कर नहीं काट रहा है, वो सूर्य के चारों ओर अभी भी चक्कर काट रहा है, लेकिन वह केवल एक खगोलीय पिंड माना जाता है। और इस प्रकार अब हमारे सौर्य परिवार में एक तारा सूर्य है और आठ ग्रह। बच्चों, कुछ ऐसे खगोलीय पिंड भी हैं जो इन ग्रहों के चारों ओर भी परिक्रमा करते हैं और ग्रहों के चारों ओर परिक्रमा करने वाले इन खगोलीय पिंड को हम उपग्रह यानी कि सैटेलाइट कहते हैं। बच्चों, पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा करने वाले खगोलीय पिंड को तो आपने देखा है। इस उपग्रह को हम चंद्रमा या चाँद के नाम से जानते हैं। अब ये चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है, तो हम जानते हैं कि कोई भी वस्तु यदि किसी बिंदु के सापेक्ष चक्कर लगा रही हो तो जरूर उसे उस बिंदु से, उस केंद्र से एक बल प्राप्त होता है जिसे हम अभिकेंद्र बल कहते हैं। तो यहाँ पर भी यदि चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है तो उस चंद्रमा को भी इस पृथ्वी से बल प्राप्त हो रहा होगा और उस बल को हम अभिकेंद्र बल कहेंगे। और यह अभिकेंद्र बल पृथ्वी से किस प्रकार प्राप्त हो रहा होगा?
बच्चों, हम जानते हैं गुरुत्वाकर्षण के नियम के अनुसार ब्रह्मांड में कोई भी दो वस्तुएं, दो पिंड एक दूसरे को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। और यहाँ पर भी हम देखें तो पृथ्वी का अपना एक द्रव्यमान है और उस द्रव्यमान के कारण पृथ्वी की अपनी एक ग्रेविटी है और पृथ्वी इसी ग्रेविटी के कारण, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ही चंद्रमा को बांध के रखी है। या यूं कहो कि चंद्रमा को पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाने के लिए अभिकेंद्र बल इस पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा ही प्राप्त होता है। ऐसे ही और भी ग्रह हैं जिनके चारों ओर ऐसे ही खगोलीय पिंड चक्कर लगा रहे हैं, यानी बाकी ग्रहों के भी सैटेलाइट्स हैं। लेकिन जब हम बुध और शुक्र यानी मर्क्यूरी और वीनस की बात करें तो ये छोटे ग्रह हैं। छोटे ग्रह हैं तो इनकी ग्रेविटी भी बहुत कम है और इसी कारण इन ग्रहों का ना तो कोई वायुमंडल है और ना ही इन ग्रहों का कोई उपग्रह है। मतलब इन ग्रहों के चारों ओर चक्कर लगाने वाले कोई खगोलीय पिंड नहीं है। लेकिन हम बड़े उपग्रह की बात करें जैसे कि जुपिटर और सैटर्न, इन बड़े उपग्रहों का द्रव्यमान भी अधिक है, इसलिए इनके चारों ओर चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंडों की संख्या भी अधिक है। या यूं कहें कि जुपिटर और सैटर्न के नंबर ऑफ सैटेलाइट्स भी अधिक हैं। जैसे कि जुपिटर की बात करें तो जुपिटर के 80 से पंचानवे मून हो सकते हैं और वहीं हम शनि यानी सैटर्न की बात करें तो 145 सैटेलाइट अनुमानित किए गए हैं। तो इस प्रकार हम देखें कि बड़े ग्रहों के नंबर ऑफ सैटेलाइट्स अधिक है, जबकि छोटे ग्रह में जिनका द्रव्यमान कम है उनके सैटेलाइट जीरो हैं। बच्चों, ये जो प्राकृतिक खगोलीय पिंड है जो ग्रहों के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, इन्हें हम प्राकृतिक उपग्रह यानी कि नेचुरल सैटेलाइट्स कहते हैं। पर बच्चों, किसी भी ग्रह के अध्ययन के लिए हम मानव निर्मित सैटेलाइट्स का भी इस्तेमाल करते हैं, यानी कि कृत्रिम उपग्रह का निर्माण करते हैं। एक्चुअली जब किसी ग्रह के बारे में अध्ययन करना हो तो हमें लगातार उस ग्रह को वॉच करना पड़ता है, सभी दिशाओं से, हर एंगल से। यदि हमें मौसम का अनुमान लगाना हो या किसी ग्रह के सतह का उस पर होने वाली क्रियाओं के बारे में अध्ययन करना हो या या संचार व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाना हो तो वहाँ पर हमें इस प्रकार के पिंडों की आवश्यकता होती है जो कि ग्रह के चारों ओर लगातार चक्कर लगाते रहें और ग्रह की इंफॉर्मेशन लगातार हमें देते रहें। तो इसीलिए ही हम कृत्रिम उपग्रह यानी कि आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स का निर्माण करते हैं, जिसके कारण हम ग्रह के करेक्ट इंफॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं। यदि हमें पृथ्वी के बारे में जानकारी हासिल करनी हो तो हम ऐसे पिंडों का निर्माण करेंगे जो पृथ्वी के चारों ओर निरंतर चक्कर लगाए। ऐसे ही यदि हमें किसी दूसरे ग्रह के बारे में भी जानकारी प्राप्त करनी हो तो हमें ऐसे सैटेलाइट्स का निर्माण करना होगा जो उन ग्रहों के चारों ओर चक्कर लगा रहे हों। बच्चों, हमारी जिज्ञासा शुरू से ही अन्य ग्रहों के बारे में भी जानकारी लेने की रही है। मनुष्य पृथ्वी के अलावा दूसरे ग्रहों में भी जीवन खोजता आया है। साथ-साथ चंद्रमा तो आकर्षण का केंद्र हमेशा बना रहा है और हम चाहते हैं कि चंद्रमा के बारे में भी हम इंफॉर्मेशन प्राप्त करते रहें और इसीलिए ही इस जिज्ञासा को शांत करने के लिए वैज्ञानिक निरंतर ऐसे कृत्रिम सैटेलाइट्स का निर्माण करते आ रहे हैं, जिसके आधार पर या तो चंद्रमा की जानकारी लेने की कोशिश की जा रही है या तो मंगल ग्रह की, क्योंकि मंगल हमारा निकटतम ग्रह है और ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि मंगल ग्रह में भी जीवन संभव हो सकता है। और इसी अनुमान को कंफर्म करने के लिए वैज्ञानिक आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स का लगातार निर्माण करते आ रहे हैं और इन आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स को अंतरिक्ष में भेजा भी जा रहा है। तो आइए बच्चों, हम इस आर्टिफिशियल सैटेलाइट के लॉन्चिंग यानी कि कृत्रिम उपग्रह के प्रक्षेपण पर चर्चा करते हैं। कृत्रिम उपग्रह ग्रह के चारों ओर परिक्रमा कर रहा है और यह सर्कुलर ऑर्बिट यानी कि वृत्तीय मार्ग और इलिप्टिकल ऑर्बिट यानी कि दीर्घ वृत्ताकार मार्ग दोनों ही प्रकार के पथ पर गति करता है। यह आर्टिफिशियल सैटेलाइट किसी भी ग्रह के चारों ओर यदि परिक्रमा करता है तो इसको ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने के लिए आवश्यक अभिकेंद्र बल इस ग्रह के गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा ही प्राप्त होता है और यही किसी भी उपग्रह के प्रक्षेपण का सिद्धांत है, principle of launching artificial satellite.
वैसे बच्चों, कृत्रिम उपग्रह किसी भी ग्रह के चारों ओर या तो वृत्तीय पथ यानी कि सर्कुलर ऑर्बिट या फिर दीर्घवृत्ताकार पथ यानी कि इलिप्टिकल ऑर्बिट में परिक्रमा कर सकता है। लेकिन जब हम प्राकृतिक सैटेलाइट की बात करें तो ये सारे नेचुरल सैटेलाइट किसी भी ग्रह के चारों ओर हमेशा दीर्घवृत्ताकार पथ पर ही गति करते हैं। लेकिन जब हम इनका अध्ययन करते हैं, व्यंजक ज्ञात करते हैं, तो डेरिवेशंस को इजी करने के लिए हम इन उपग्रहों का पथ इलिप्टिकल ना लेकर सर्कुलर ले लेते हैं और ये मानकर चलते हैं कि ये दीर्घाकार पथ पर नहीं बल्कि वृत्ताकार पथ पर गति कर रहे हैं। वैसे बच्चों, किसी भी सैटेलाइट का लॉन्चिंग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक होता है। हमारी जिज्ञासा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है कि किस प्रकार किसी सैटेलाइट को पृथ्वी की सतह से अंतरिक्ष में भेजा जाता है और यह सैटेलाइट किस प्रकार पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा कर लेता है। इसको समझने के लिए मान लेते हैं ये पृथ्वी है और इसकी सतह पर एक बहुत ऊंची मीनार है और इस ऊंची मीनार की चोटी पर वायुमंडल लगभग नगण्य है। बच्चों, यदि हम किसी पत्थर को उठाकर पृथ्वी की सतह से सीधे-सीधे यानी कि ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकते हैं तो क्या होता है? पत्थर कुछ दूर तक ऊपर जाता है, फिर उसके बाद पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वो पत्थर सीधे नीचे आ जाता है, यानी कि पत्थर ऊर्ध्वाधर दूरी तय करता है। लेकिन इसी पत्थर को ऊर्ध्वाधर तल में ना फेंका जाए और सीधे पृथ्वी से क्षैतिज से कोई कोण बनाते हुए फेंका जाए, उस कंडीशन में यह पत्थर ऊर्ध्वाधर तल में भी गति करता है, क्षैतिज तल में भी गति करता है, यानी कि तल में गति करते हुए ऊर्ध्वाधर दूरी भी तय करता है, क्षैतिज दूरी भी तय करता है और पृथ्वी की सतह पर किसी अन्य बिंदु पर जाकर गिर जाता है और पत्थर का यह मार्ग परवलयकार होता है और इस गति को हम प्रक्षेप्य गति कहते हैं। वैसे ही यदि किसी हाइट से पत्थर को क्षैतिज फेंका जाए, मतलब सीधे फेंका जाए, तो पत्थर सीधे-सीधे कुछ दूर तक गति करता है, लेकिन पृथ्वी के गुरुत्वीय प्रभाव के कारण फिर पत्थर का मार्ग परवलयकार हो जाता है और वो पृथ्वी की सतह पर नीचे आ गिरता है। मतलब चाहे आप नीचे से फेंकें पृथ्वी की सतह से या फिर किसी ऊंचाई से फेंकें, आप क्षैतिज फेंकें या क्षैतिज से कोई कोण बनाकर फेंकें, दोनों ही स्थिति में इस प्रक्षेप्य का पथ यानी इस पत्थर का पथ परवलयाकार होता है।
अब मान लीजिए इसी मीनार से हम किसी वस्तु को फेंक रहे हैं, तो ये परवलयाकार पथ पर गति करते हुए पृथ्वी पर किसी अन्य स्थान पर आ गिरेगा। अब हम वेग को और बढ़ा देंगे। जब वेग और बढ़ाएंगे तो इसके द्वारा तय की गई क्षैतिज दूरी बढ़ जाएगी। इस प्रकार अब हमने सेकंड स्थिति में वेग और बढ़ा दिया। अब ये वस्तु इसी पृथ्वी की सतह पर क्षैतिज दूरी ज्यादा तय करते हुए अन्य स्थान पर गिरी। अब वेग को और बढ़ा देते हैं। अब हम देख रहे हैं फिर परवलयाकार पथ बनाते हुए पृथ्वी की सतह पर किसी अन्य स्थान पर गिरे। पर अब हमें वेग को इतना बढ़ाना है कि वस्तु पृथ्वी की सतह पर ना गिरे, और ऐसा होगा तो इस प्रकार ये परवलयाकार पथ लेते हुए आगे बढ़ेगी, पर पृथ्वी की सतह से भी ये आगे हो जाएगी या यूं कहें ये दूर हो जाएगी। उस कंडीशन में ये वस्तु इस पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाना प्रारंभ कर देगी। और यही प्रक्षेप्य के लॉन्चिंग का सिद्धांत है कि अब यह वस्तु इस ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाना शुरू कर देगी और यह ग्रह के चारों ओर एक निश्चित कक्षा में ही चक्कर लगाएगी। अब हमने जो वेग दिया था उस वेग को हम कहते हैं कक्षीय चाल, क्योंकि यह वेग इस वस्तु को इस ग्रह के चारों ओर एक निश्चित कक्षा में घुमाने के लिए सक्षम है और यह उस वस्तु का कक्षीय चाल कहलाता है। बच्चों, कक्षीय चाल को हम VO से दर्शाते हैं, यानी कि ऑर्बिटल वेलोसिटी। ऑर्बिटल के लिए हम O लिखते हैं और वेग के लिए V। तो इस प्रकार कक्षीय वेग या कक्षीय चाल को VO से दर्शाया जाता है। और इसके अनुसार हम देखें कि यदि किसी भी वस्तु का प्रारंभिक क्षैतिज वेग, मतलब जिससे वेग से उसे क्षैतिज दिशा में फेंका जा रहा है, वो यदि कक्षीय चाल से कम है, उस कंडीशन में क्या होगा कि वस्तु पृथ्वी की सतह पर वापस आ गिरेगा। अब यदि प्रारंभिक क्षैतिज वेग कक्षीय चाल के बराबर हुआ, उस कंडीशन में वस्तु कक्षा में स्थापित हो जाएगी, क्योंकि यह प्रारंभिक क्षैतिज वेग उस कक्षीय वेग के बराबर होगा और इसीलिए अब उसे इस कक्षा में घुमाने में वो सक्षम होगा। और ऐसी स्थिति में वस्तु वृत्तीय पथ पर ग्रह के चारों ओर गति करने लगता है। पर यदि प्रारंभिक क्षैतिज वेग इस कक्षीय चाल से अधिक हुई, मतलब हमने बहुत ज़्यादा वेग से इसको फेंक दिया, जितने की कक्षा में चलने वाले वेग की ज़रूरत थी उस वेग से कहीं ज़्यादा मान से हमने फेंका। उस कंडीशन में वस्तु इस ग्रह के चारों ओर गति करेगी, लेकिन वृत्ताकार पथ पर नहीं, बल्कि दीर्घ वृत्ताकार पथ पर। अब ऐसी कंडीशन हो कि प्रारंभिक क्षैतिज वेग का मान पलायन वेग से भी अधिक हो। और बच्चों, हम जानते हैं कि पलायन वेग वह न्यूनतम वेग होता है जिससे यदि किसी वस्तु को ग्रह की सतह से ऊपर फेंका जाए तो वह उस ग्रह पर कभी भी वापस नहीं आता, उसके गुरुत्वीय क्षेत्र को पलायन कर जाता है। तो इस कंडीशन में भी वस्तु इस ग्रह के गुरुत्वीय क्षेत्र को पार कर जाएगा, पलायन कर जाएगा और अंतरिक्ष में चला जाएगा। अब उस वस्तु का पाथ कैसा होगा इसको हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि वो अंतरिक्ष में अन्य किसी पिंड के प्रभाव में भी गति कर सकता है और यूँ कहें कि अब तो वह हमारे गुरुत्वीय क्षेत्र से पलायन कर जाएगा। तो बच्चों, किसी भी सैटेलाइट को ग्रह के चारों ओर किसी कक्षा में घुमाने के लिए बहुत सारी बातों का ध्यान रखना पड़ता है और यही कारण होता है कि कभी-कभी सैटेलाइट का प्रक्षेपण सफल होता है और कभी-कभी असफल भी हो जाता है। वैसे बच्चों, इस सैटेलाइट को किसी भी ग्रह के चारों ओर कक्षा में किस प्रकार स्थापित किया जाता है, इसके लिए हम एक मशीन का इस्तेमाल करते हैं जिसे हम रॉकेट कहते हैं। और यह रॉकेट बहुखंडीय होता है, यानी कि मल्टी स्टेज। वैसे रॉकेट के लॉन्चिंग में हम जनरली तीन स्टेज रॉकेट लेते हैं। पहले स्टेज में ईंधन की मात्रा बहुत अधिक होती है और इसके कारण रॉकेट तीव्र गति से ऊपर की ओर आगे बढ़ता है। और जब इस स्टेज का ईंधन खत्म हो जाता है तो यह स्टेज रॉकेट से अलग हो जाता है, डिटैच हो जाता है और नीचे गिर जाता है। उसके बाद सेकंड स्टेज का ईंधन जलना प्रारंभ होता है और जब यह ईंधन भी पूरा खत्म हो जाता है उस कंडीशन में सेकंड स्टेज भी डिटैच हो जाता है और यह भी नीचे गिर जाता है और यह क्रम चलता रहता है। यदि हम थ्री स्टेज रॉकेट की बात करें तो अंतिम स्टेज में एक स्वचालित प्रबंध होता है जिसके कारण इस रॉकेट में रखा हुआ सैटेलाइट अब कक्षा में स्थापित कर दिया जाता है। वैसे बच्चों, मैंने कहा फर्स्ट स्टेज और सेकंड स्टेज का ईंधन खत्म होने के बाद ये डिटैच हो जाता है और नीचे गिर जाता है। तो यदि आप सोच रहे होंगे ये डिटैच होके गिरता कहाँ पर है, तो बच्चों ये रॉकेट लॉन्चिंग की प्रक्रिया पूरी कैलकुलेटेड रहती है।
इस फ़र्स्ट स्टेज और सेकंड स्टेज का जो रॉकेट डिटैच होकर गिरता है, उसकी व्यवस्था इस प्रकार की जाती है कि वो पृथ्वी में किसी समुद्री भाग पर ही जा गिरे, ताकि कोई नुकसान ना हो। या फिर कभी ऐसा भी होता है कि ये रॉकेट वातावरण में ही, यानी कि हमारे वायुमंडल में ही इतनी तेज़ी से गिरते हुए आता है कि घर्षण के कारण ऊष्मीय ऊर्जा उत्पन्न होती है और ये फ्रैक्शन ऑफ़ सेकंड में ही जलकर राख हो जाता है। और इस प्रकार मल्टी स्टेज के बाद कोई भी सैटेलाइट अपनी कक्षा में स्थापित किया जाता है। इसके अलावा किसी भी सैटेलाइट को प्रक्षेपित करने के लिए हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि उस उपग्रह की कक्षा वायुमंडल से बाहर हो, क्योंकि वायुमंडल के साथ इस सैटेलाइट का घर्षण होने के कारण यह सैटेलाइट जलकर नष्ट हो सकता है। और साथ ही जब सैटेलाइट को प्रक्षेपित किया जाता है तो उसके ऊपर एक विशेष अग्निरोधक लेप लगाया जाता है, जिसके कारण घर्षण होने पर भी अग्नि उत्पन्न नहीं होती, या यूँ कहे कि ये सैटेलाइट को बचा कर रखता है। रॉकेट के फाइनल स्टेज में एक ऐसी स्वचालित व्यवस्था होती है जिसकी सहायता से किसी भी सैटेलाइट को 7.9 किलोमीटर प्रति सेकंड के क्षैतिज वेग से क्षैतिज के समांतर व्यवस्थित कर दिया जाता है। और कोई भी सैटेलाइट उसी कक्षा में परिक्रमा करता है जिसका केंद्र पृथ्वी के केंद्र से सम्मिलित हो। तो इस प्रकार बच्चों, किसी भी सैटेलाइट का सफल लॉन्चिंग पूरी कैलकुलेशन के बाद बड़ी सावधानी से किया जाता है। हम भारतीयों के लिए यह बहुत ही गर्व की बात है कि हाल ही में 14 जुलाई 2023 को दो बजकर पैंतीस मिनट में इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा, आंध्र प्रदेश से चंद्रयान थ्री का सफल लॉन्चिंग किया गया। यह चंद्रयान थ्री एक ऐसा सैटेलाइट है जो चंद्रमा के चक्कर लगाते हुए चंद्रमा पर लैंड करेगा और चंद्रमा की जानकारी हम तक पहुंचाएगा। तो आइए बच्चों, इस गर्व के पल को जो कैमरे में कैद एक वीडियो के रूप में है, इस वीडियो की सहायता से हम रॉकेट लॉन्चिंग की प्रक्रिया को समझते हैं।
14 जुलाई 2023 दोपहर दो बज के पैंतीस मिनट पर भारत का वह स्वर्णिम पल आया जब भारत का रॉकेट L V M three M four बादलों को चीरता हुआ अंतरिक्ष की ओर चंद्रयान थ्री को ले चला। इस मिशन का उद्देश्य चंद्रयान थ्री को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव में उतारना था।
जैसा कि हम जानते हैं, किसी भी सैटेलाइट की लॉन्चिंग रॉकेट के द्वारा की जाती है और यह रॉकेट मल्टी स्टेज होता है और जनरली यह रॉकेट थ्री स्टेज होते हैं। चंद्रयान थ्री की लॉन्चिंग को इसी तरह से समझते जाते हैं। जब रॉकेट को लॉन्च किया गया, इसकी शुरुआती रफ्तार 1627 किलोमीटर प्रति घंटा थी। सबसे पहले दोनों बूस्टर रॉकेट स्टार्ट हुए और लॉन्च के 108 सेकंड के बाद पृथ्वी की सतह से 45 किलोमीटर की ऊंचाई पर इसका लिक्विड इंजन स्टार्ट हुआ। तब रॉकेट की रफ्तार 6437 किलोमीटर प्रति घंटा थी। 130 सेकंड के बाद और पृथ्वी की सतह से बासठ किलोमीटर की ऊंचाई पर दोनों बूस्टर रॉकेट से अलग हो गए। बूस्टर अलग होने के बाद रॉकेट की रफ्तार और बढ़ गई, क्योंकि अब रॉकेट का मेन इंजन स्टार्ट हो गया और अब रॉकेट की रफ्तार 7000 किलोमीटर प्रति घंटा हो गई। बूस्टर को अलग करने का काम मशीनों के द्वारा किया जाता है और रॉकेट से अलग हुए इन दोनों बूस्टर को इसरो के वैज्ञानिकों द्वारा समुद्र में गिरा दिया गया। एक सौ छियानवे सेकंड पर रॉकेट से दोनों हीट शील्ड अलग हो गए। हीट शील्ड को इसलिए अलग किया गया क्योंकि अब रॉकेट 114.8 किलोमीटर की ऊंचाई पर पहुँच चुका था। 307 सेकंड पर रॉकेट से लिक्विड इंजन अलग हुआ और फिर क्रायोजेनिक इंजन स्टार्ट हुआ। इस इंजन के स्टार्ट होने के बाद रॉकेट की रफ्तार छत्तीस हजार नौ सौ अड़सठ किलोमीटर प्रति घंटा थी। कुछ दूर जाने पर क्रायोजेनिक इंजन भी चंद्रयान से अलग हो गया और चंद्रयान थ्री लॉन्चिंग के 16 मिनट के बाद ही पृथ्वी की कक्षा पर स्थापित हो गया। और इस प्रकार हमने देखा कि रॉकेट किस तरह से विभिन्न स्टेजों को पार करते हुए पृथ्वी की कक्षा पर स्थापित कर दिया जाता है। यदि रॉकेट पृथ्वी की कक्षा पर स्थापित होता और यह कक्षा सर्कुलर होती, यानी कि वृत्ताकार, तो यह सैटेलाइट पृथ्वी की कक्षा को कभी नहीं छोड़ता और पृथ्वी की कक्षा पर लगातार चक्कर लगाता रहता। लेकिन हमें तो चंद्रयान थ्री को चंद्रमा की कक्षा में स्थापित करना था और चंद्रमा में लैंड करवाना था, इसीलिए यहाँ पर हम देखेंगे कि इसकी जो कक्षा है वो वृत्ताकार नहीं है बल्कि अंडाकार है और इस तरह से ये अंडाकार कक्षा में पृथ्वी के चक्कर लगाता है।
और हम देखते भी जाएँगे कि यह पृथ्वी की कक्षा में चक्कर लगाते हुए प्रत्येक कक्षा का आकार पहले वाली कक्षा की तुलना में बढ़ते जाएगा और धीरे-धीरे इसका आकार बढ़ने पर यह पृथ्वी की कक्षा को छोड़ देगा और धीरे से जब इसकी कक्षा का आकार बहुत बढ़ जाएगा, इसे चंद्रमा की कक्षा में स्थापित कर दिया जाएगा। और जब इसे चंद्रमा की कक्षा में स्थापित किया जाता है तो यह कक्षा भी वृत्ताकार ना होते हुए अंडाकार होती है और यह प्रक्रिया फिर विपरीत रूप से चलती है। जैसा कि हमने पृथ्वी के कक्षा में देखा कि यह छोटी कक्षा से बड़ी कक्षा का आकार ले रहा था, वो भी अंडाकार कक्षा के रूप में। और जब ये चंद्रमा की कक्षा में स्थापित होगा तो यहाँ पर भी इसकी कक्षा अंडाकार ही होगी और अब इसकी जो आकार है वो पहले की तुलना में छोटी होती जाएगी। पृथ्वी की कक्षा से चंद्रमा की कक्षा में प्रवेश करने के लिए चंद्रयान थ्री को छह दिन लगे और चंद्रयान थ्री तेरह दिन तक चंद्रमा की कक्षा में लगातार चक्कर लगाया। और जैसे ही चंद्रयान थ्री चंद्रमा की कक्षा में चक्कर लगाते हुए चंद्रमा से 100 किलोमीटर के दायरे पर आएगा, उसी समय ही चंद्रयान थ्री को चंद्रमा में उतारने की कोशिश की जाती है। ये चंद्रयान थ्री के तीन हिस्से हैं। पहला तो उड़ने वाला हिस्सा, जिसे हम प्रपोल्शन मॉड्यूल कहते हैं, और दूसरा उतारने वाला हिस्सा, जिसे हम लैंडर मॉड्यूल कहते हैं, और तीसरा हिस्सा होता है घूमने घुमाने वाला और जानकारी जुटाने वाला हिस्सा, जिसे हम रोवर और ऑर्बिटर कहते हैं। इसी तरह हर सैटेलाइट में भी यह तीन हिस्से होते हैं। ऑर्बिटर अन्य ग्रह के चारों ओर चक्कर लगाता है और यहाँ पर चंद्रयान थ्री में हमने ऑर्बिटर का इस्तेमाल नहीं किया, क्योंकि चंद्रयान टू में पहले ही ऑर्बिटर भेजा जा चुका था और यह ऑर्बिटर ऑलरेडी चंद्रमा के चारों ओर पहले से ही चक्कर लगा रहा था। तो इस बार चंद्रयान थ्री के लॉन्चिंग में हमने ऑर्बिटर का इस्तेमाल नहीं किया। और जैसे ही चंद्रयान थ्री चंद्रमा के 100 किलोमीटर के दायरे में पहुँचा, लैंडर प्रपोल्शन मॉड्यूल से अलग हो गया और लैंडर ने अपनी स्पीड कम करना प्रारंभ कर दिया और लॉन्चिंग के 40 दिन बाद भारतीय समय के अनुसार शाम छह बजकर चार मिनट पर चंद्रयान थ्री चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर यानी कि साउथ पोल पर लैंड कर गया और चंद्रयान थ्री से रोवर बाहर निकला।
चंद्रयान थ्री के लैंडर का नाम विक्रम और रोवर का नाम प्रज्ञान रखा गया है। चंद्रमा के साउथ पोल पर सॉफ्ट लैंडिंग करने के बाद रोवर लैंडर से बाहर निकला और अब रोवर चाँद की सतह का तापमान और उनसे जुड़े हुए कई तत्वों की जानकारी हमें पहुंचाता है। रोवर में सोलर पैनल लगे हुए हैं, जिसकी सहायता से उसे एनर्जी मिलती है और उसी एनर्जी की सहायता से रोवर चंद्रमा में घूम सकता है और विभिन्न प्रकार की जानकारी हम तक पहुंचाता है। तो बच्चों, इस तरह से हमने देखा कि किस प्रकार किसी भी सैटेलाइट की लॉन्चिंग की जाती है। जब किसी सैटेलाइट को कक्षा में स्थापित किया जाता है तो उसे मल्टी स्टेज रॉकेट की सहायता से किया जाता है। लेकिन एक बार जब सैटेलाइट कक्षा में स्थापित हो जाता है तो वो प्रपोल्शन मॉड्यूल की सहायता से कक्षा में घुमाया जाता है और इस प्रकार सैटेलाइट किसी भी ग्रह की जानकारी हमें दे सकता है।